C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तू थै ये कारेकरम, प्रोफेसर वेंकाट्रमन रामकृष्णन चात्रों के साथ ये कहानी वेंकाट्रमन रामकृष्णन की है, जो भारत में तमिल नाडु के चिदम बरम शहर से शुरू होकर, इंगलिन्ड में कैमरिज की प्रसिद्ध मेडिकल रिसर्च लबारट्री तक पहुँचती है, जहां वो अपने शोध जीवन के शिखर पर पहुँचकर, सन 2009 के र भौतिकी विज्ञान की लंबी शिक्षा के बाद, जीव विज्ञान को शोध का विशय चुनना, उनके विज्ञानिक जीवन का एक निरनायक मोर था भौतिकी विज्ञान में PhD करने के बाद उन्होंने जीव विज्ञान की ओर कदम रखे जिसमें दिनों दिन उनकी रुची बढ़ती जा रही थी यहां तक की कोशिका में प्रोटीन निर्माण करने वाले कारखाने यानी राइबोजोम जैसे जटल विशय को उन्होंने अपने शोध का विशय बनाया अत्यंत जटल शोध प्रयासों से उन्होंने राइबोजोम की सनरचना का परत दर परत रहस्योग घाटन किया जिसने उन्हें नूबेल पुरसकार का हगदार बनाया उसका हमारे शरीर में क्या योगदान है उसकी सन्रचना क्या है इस पर वैंकट रमन रामकृष्णन ने क्या कार्य किया ये सवाल जितने जटिल है उतने ही रुचिकर भी विज्ञान जगत से जुड़े लोगों की इसमें अपार जिग्यासा जागरित हो चुकी है इसका शरीय प्रोफेसर वैंकट रमन रामकृष्णन को जाता है उनके इस शोध ने अनेक शोध विशयों के रास्ते खोल दिये कई बार वैंकट रमन रामकृष्णन स्वयम चात्रों से मिले वे सरल शब्दों में चात्रों और युबा वैज्ञानिकों को ये बताने का प्रयास करते हैं कि जिवन्त कोशिका में राइबोजोम कैसे और क्या काम करते हैं जिवन्त कोशिका के प्रोटो प्लाजम में राइबोजोम नामा के अनमिक सनरचना होती है कहीं कभी एंडोप्लाजमिक रेटिकिलम के उपर चिपकी हुई और कभी-कभी साइटोप्लाजम में स्वतन्त रूप से तैरती हुई तो आपको इतना तो पता है कि राइबोजोम कहां मौजूद होते हैं? देखे बैक्टीरिया से लेकर मनुष्य के शरीर तक सभी जीवों की सभी कोशिकाओं में ये मौजूद होते हैं? और इनके बिना कोई भी जीव, जीवित नहीं रह सकता देखे बोशिका के हर कार्यकलाब के लिए प्रोटीन की एहम भूमिका होती है प्रोटीन अलग-अलग प्रकार के 20 एमिनो अमलों के जुड़ने से ऐसे ही बनते हैं जैसे मोतियों से माला एक प्रोटीन दस से लेकर दस हजार एमिनो अमलों की श्रिंखला से बनी हो सकती है दस हजार से भी अधिक प्रोटीन मिलकर मानव शरीर का निर्मान करते हैं और रासाइनिक स्तर पर उनका संचालन देखे इस बात का अब धीरे धीरे खुलासा हो चुका है कि RNA के और भी कार्य हो सकते हैं पर अब ये भी प्रमानित हो चुका है कि ज्यादतर कार्य प्रोटीन के द्वारा संपन्न होते हैं मसलन रक्त में ऑक्सिजन हीमोगलोबिन प्रोटीन के द्वारा एक जगह से दूसरी जगह पहुँचाए जाते हैं हमारी आखों में प्रकाश रोडोपसी नामक प्रोटीन के द्वारा संप्रेशित होता है संक्रमान के समय जो एंटी बॉडी बनती है वो प्रोटीन था है जी आपकी तवचा मूलत है कुलाजन नामक प्रोटीन ही तो है सब्सक्राइब कोशिका के अंदर राइबोजोम की खोज के बार में कुछ पताईए प्लीज सन 1956 में रुमेनिया में जनमें अमेरिकन रसायन शास्त्री जॉच एमिल पलाडे ने प्रोटीन निर्मान करने वाले इन कोशिका कणों को राइबोजोम नाम दिया था इस शोधकारिय के लिए उन्हें सन 1958 का नोबेल पुरसकार मिला ये RNA और प्रोटीन अनुओं को मिला कर बनते हैं देखे हर एक कोशिका में हजारों राइबोजोम होते हैं सभी प्रजातियों के राइबोजोम दो उपिकाईयों से मिलकर बनते हैं इन में से एक बड़ी और एक छोटी उपिकाई होती है बड़ी उपिकाई छोटी उपिकाई से लगभग दुगने आकार की होती है जी और एक राइबोजोम का जो आकार है वो लगभग 25 नानोमीटर होता है 25 नानोमीटर गौश तो स्मॉल सर एक नानोमीटर तो एक मिलिमीटर का 10 लाग वाहिसा होता है देखे ये नन्हे काम करने वाले कणन बहुती सुक्ष्म आक्रितियां है देखे एक युकेरियोटिक कोशिका की बड़ी उप एकाई में तीन आर एन ए और 49 प्रोटीन के अनुकन होते हैं और छोटी उप एकाई में एक बड़ा आरने और लगभग 33 प्रोटीन के अनुकन होते हैं कुछ राइबोजोम एंडोप्लाजमिक रेटिकुलम के तंतर में चिपके रहते हैं और कुछ साइटोप्लाजम में स्वतंतर रूप से तैरते रहते हैं येस एक्सपेरिमेंट्स आफ प्रूब इट अनुजीव विज्ञान के शोध बताते हैं कि राइबोजोम ऐसे संयंत रहें जो हमारे गुण सूत्रों से संदेश लेते हैं और इनमें से निर्देश लेकर प्रोटीन का संचलेशन करते हैं याने आप यूँ कह सकते हैं कि गुण सूत्रों में प्रोटीन निर्मान के संदेश होते हैं और राइबोजोम उन संदेशों का इस्तेमाल कर प्रोटीन बनाते हैं यहां मैं जीव विज्ञान के अनुवाद की केंदरिय समस्या का जिकर करना चाहूंगा देखिए नुकलिक अमल की भाषा से प्रोटीन की भाषा को बदलने के लिए अनुवाद की प्रक्रिया की जरूरत पढ़ती है तो सबसे पहले फ्रांसिस हैरी कॉम्टन क्रिक ने इस बात का सुझाव रखा उन्होंने कलपना की कि RNA एक अडाप्टर है जो कुछ नुकलो साइड से बना होता है वो मेसेंजर RNA पर से गुजरते हुए एक जीव चेन की तरह एमिनो अमलों की श्रिंखला को जोडता जाता है परंतु सर डीने और राइबुसों में क्या संबंध है? ये दोनों अनु कोशिका में न्यूकलियर आवरण के बाहर और अंदर दोनों जगहों पर होते हैं और एक दूसरे से उनमें किसी प्रकार का संपर्क नहीं होता है जीन याने गुणसूत्र की एक प्रती DNA द्वारा निर्मित होती है संदेश वाहक MRNA राइबुसों के उप अनुद्वारा अनुवादित होता है प्रोटीन के लिए एक प्रकार के खाके का काम करता है MRNA और राइबुसों के दोनों उपकरण एक इकाई की तरह इकठे काम करते हैं MRNA के नुकलियोटाइडों में छुपे तिकड़े कोड की गुपत भाशा को पढ़ते हैं तो इस तरह जीवन की बुनियादी जीवरासाइनिक प्रतिक्रियाओं की तस्वीर उभरती है जहां संदेश DNA से शुरू होकर RNA तक पहुँचते हैं और इस प्रकार वो एंजाइम और प्रोटीन के रूप में उभरते हैं राइबोजोम के छोटे उपकरण एक ऐसा आणविक स्केल है जो इसका निरीक्षन करते हैं कि कोड और उनके प्रतिविम्ब कोड एक दूसरे से ठीक ठीक मिलते जुलते हैं अगर उनमें कोई तूटी होती है तो ट्रांस्फर आरेने वहां से हट जाते हैं जी सर लेकिन सर इसके बाद क्या होता है लेकि आधुनिक सूचना प्रद्योगी की यानि Information Technology की भाषा में जीन डिजिटल है इसके अनुसार डिएने डिजिटल सूचना को संजोने का जैसे एक टेप रिकॉडर हो और आरेने उस सूचना को प्ले करने का जरिया है बच सर ये प्रोटीन संचलेशन में बड़े उपकरण और छोटे उपकरण अपना अपना रोल कैसे निभाते हैं देखें ये समझने के लिए हमें राइबोजोम की संरचना की बारीकियों को जानना होगा अगर आप ये नहीं जानते कि किसी यंत्र में जैसे मोटर में इंजन कैसे काम करता है तो आप निश्चित ही ये नहीं समझ सकेंगे कि मोटर कैसे काम करते हैं इसलिए राइबोजोम की परमानु सनरचना का निर्धारण करने के लिए हमें उसकी अतीस सूक्ष्म और स्पष्ट तस्वीर का पता लगाना जरूरी है अपने शोद के लिए हमने एकसरे याने अग्यात किरने क्रिस्टलोग्राफी तकनीक का इस्तेमाल किया है किसी भी वस्तू की क्रिस्टल आक्रिती के अंदर छुपे परमानु की सनरचना का इस तकनीक के द्वारा पता लगाया जा सकता है आप इसे 3D फोटोग्रफी समझ सकते हैं जी जी फर कितना है कि इसमें प्रकाश की जगे एकसरे का इस्तेमाल होता है एकसरे की किरणों को सिंक्रोटोंस नाम की मशीन से उत्पन किया जाता है चुँके द्रिश्यमान प्रकाश की किरणों की तरंगों के अनुपात में इन न दिखने वाली अद्रिश्य एकसरेज की तरंगों की लंबाई छोटी होती है इसलिए जब किसी अनुपर इन किरणों का प्रहार किया जाता है तो वे उस स्वस्तु से गुजरते समयें अपना पत बदल लेती है और इस प्रकार अगर उनकी तस्वीर किसी फोटोग्रफी फिल्म पर ले ली जाए तो धूमिल वृत्ताकार आकृतियों का एक पैटन बन जाता है ये ठीक उसी प्रकार है जैसे किसी फानूस के अंदर प्रकाशमान होने वाली लौ की परचाई दीवार पर पढ़ने से एक आकृती बन जाती है फानूस की परचाईयों की आकृती से फानूस की बनावट की कलपना की जा सकती है ठीक उसी प्रकार गणिती ये गणनाओं के द्वारा जीव अनूओं की रचना भी पता लगाई जा सकती है सबसे पहले सन 2000 में हमने राइबोजोम की दोनों उप एकाईयों की परमानूसन रचना का पता लगाया और इसके बाद आगे के रास्ते खुलते ही गए मुझे आप लोगों में बहुत सारे वाई ज्यानिक नजर आ रहे हैं I must say you've been a wonderful audience Sir thank you so much sir it was wonderful listening to you sir You know science in itself is a wonderful story तो हूप कहानी बढ़िये Thank you sir Professor Venkatraman Ramakrishnan चात्रों के साथ अभी आप सुन रहे थे ये कारेक्रम शोध एवं शोध आलेख Dr. Jitendra Singh Kalakar Richa Sayal Sandeep Bhatt Gaurav Marwa वेभव रक्षित CIRS मूर्ती मम्ता मलकानी वेभव प्रताप सिंग किशोर सहजानी और बावला कोचर पार्ष्व संगीत हर्भजन सिंग धोनेंकन बटिल्लेंग लिंडो और शानु मुक्सीम निर्मान निर्देशन वदोनी संपादन वन्दिना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नैतिल्ली भारत प्रस्तुत प्रस्तुत